नमस्कार दोस्तों, welcome to study news. हमारे प्रधानमंत्री मोदी ने तीनों कृषि बिल को वापस लेने का निर्णय लिया है। आपको तो पता ही होगा कि इस कृषि कानून के खिलाफ किसानों ने कई लंबे समय से धरना दे रखा था और ये कृषि बिल लंबे समय से विवाद का कारण भी बने हुए थे। तो आज हम इन्हीं विषयों के बारे में अच्छे से जानेंगे कि क्या थे ये कृषि कानून और वापसी के बाद लोगों की क्या प्रतिक्रिया है और किसी कानून को निरस्त करने की संवैधानिक प्रक्रिया क्या होती है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आपको तो पता ही होगा कि ये तीनों कृषि कानून अधिनियमित हो चुके हैं। ऐसे में जब किसी विषय पर कोई कानून बन जाता है तो फिर उसे वापस लेने की जो प्रक्रिया होती है या लेने की जो प्रक्रिया होनी चाहिए वो किस प्रकार से होगी, क्या उसमें संवैधानिक प्रावधान है, उसके बारे में भी यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम खबरों की तरफ चलें तो जिसमें मोदी जी ने देश से को संबोधित किया और अपने स्पीच में किसानों से ये अपील की कि आप लंबे समय से धरना दे रहे हैं और आपको अब घर चले जाना चाहिए क्योंकि सरकार ये कृषि कानून वापस ले रही है और इससे किसानों को किसी भी प्रकार के कानूनों को नहीं झेलना होगा। सरकार ने ये भी बताया है कि जो सरकार चाहती थी इस कृषि कानून से कि छोटे किसान और मध्यम किसानों को फ़ायदा मिलेगा, लेकिन ये ऑब्जेक्टिव सरकार का पूरा नहीं हो पाया क्योंकि सरकार अपनी बात किसानों तक आसानी से और सही ढंग से पहुंचा नहीं सकी। मोदी जी ने इसके बारे में भी बताया और किसान इसमें लंबे समय तक उलझ के रह गए। और guru parv के शुभ दिन पर यह फैसला सरकार ने ले लिया कि ये किसान बिल वापस लिए जाएंगे। तो मैं आपको ये वीडियो दिखाता हूँ प्रधानमंत्री मोदी जी का, जिसमें इन्होंने कृषि बिल वापस लेने की बात की है।
साथियों, हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के कृषि जगत के हित में, देश के हित में, गांव गरीब के उज्जवल भविष्य के लिए पूरी सत्यनिष्ठा से, किसानों के प्रति पूर्ण समर्पण भाव से, नेक नीयत से ये कानून लेकर आई थी। लेकिन हम अपने प्रयासों के बावजूद कुछ किसानों को समझा नहीं पाए। साथियों, मैं आज देशवासियों से क्षमा मांगते हुए सच्चे मन से और पवित्र हृदय से कहना चाहता हूं कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी, जिसके कारण दिए के प्रकाश जैसा सत्य कुछ किसान भाइयों को हम समझा नहीं पाए। आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश पर्व है। ये समय किसी को भी दोष देने का नहीं है। आज मैं आपको, पूरे देश को ये बताने आया हूं कि हमने तीन कृषि कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निर्णय लिया है। इस महीने के अंत में शुरू होने जा रहे संसद सत्र में, इसी महीने में हम तीनों कृषि कानूनों को रिपील करने की संवैधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे।
तो यहाँ पर मोदी जी ने ये बात कही, कृषि बिल वापस ले लिया जाएगा और इसे वापस लेने की जो संवैधानिक प्रक्रिया होगी वो आगामी शीतकालीन सत्र में शुरू की जाएगी, जिसके माध्यम से इन तीन कानूनों को वापस लिया जाएगा। अब इसमें हम आगे जानते हैं कि क्या थे ये कृषि कानून, तीनों के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये तीन कानून थे, जिसमें पहला किसान उपज व्यापार एवं वाणिज्य, जिसमें संवर्धन और सुविधा विधेयक 2020। इसके बारे में मैं अगर बताऊं तो इसमें केंद्र सरकार ने APMC मंडियों के बारे में बताया है, उनके खरीदने और स्वतंत्रता के बारे में दिया है कि कृषि कृषक कहीं भी अपना सामान खरीद और बेच सकते हैं, उन्हें किसी मंडी से बंधे नहीं रहना होगा। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, सही ढंग से काम नहीं करती मंडियाँ या संतोषजनक पे नहीं करती किसानों को, उसके लिए मंडियों से भीतर या बाहर किसानों को एक एक्सेस मिल गया था, जिससे कि वो कहीं भी अपना सामान, अपने खेती या अपनी उपज बेच सकते थे। फिर इसके बाद दूसरा कानून आप देखिए, जिसमें कृषक के बारे में दिया गया है, उनके सशक्तिकरण और संरक्षण की बात की गई है कि और कीमत आश्वासन जिसे MSP कहते हैं। यहाँ पर आप देखिए, ये है कानून। इसमें किसानों के सशक्तिकरण और उनके संरक्षण की बात की गई है, उनके जो भी उपज है या जो भी संविदा की कृषि है उसके पंजीकरण, लाइसेंस जमा। हालांकि ये 20 राज्यों में पहले से ही अपनाया जा चुका है, तो ये भी एक कानून था। और तीसरा बिल है आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक 2020। इसके लिए लिखा गया है कि इसमें आवश्यक वस्तु अधिनियम कृषि तथा खाद्य पदार्थों जिनमें अनाज, दलहन, आलू, प्याज इत्यादि शामिल होंगे, इसके बारे में संशोधन किया गया है। इसमें बताया गया है कि जैसे कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए या हमा, हमारा हमारे देश का किसी देश के साथ युद्ध छिड़ जाए, तो उस दौरान हमें अपने जो ये सारी चीज़ें हैं इनका एक अच्छा स्टोरेज रखना होगा। तो इसमें जो स्टॉक है, स्टॉक की सीमा को बढ़ाया गया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सामान रखा जा सके, ताकि आपातकालीन स्थिति में हमारा देश उसमें सर्वाइव कर सके, खाने की दिक्कत ना आए।
तो इससे भी किसानों को दिक्कत थी कि उनको लगता था कि ज़्यादा से ज़्यादा ये लोग कालाबाजारी हो सकती है और जमाखोरी भी हो सकती है। तो यहाँ पर भी किसानों को एक प्रॉब्लम दिख रही थी। तो इन्हीं तीनों कृषि कानूनों को वापसी की बात कर रहे थे हमारे किसान। अगर हम विरोध के कारण के बारे में जानें, ढंग से जानें, तो तीन मेन कारण थे। पहला था न्यूनतम समर्थन मूल्य, MSP जिसे हम लोग कहते हैं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, जिसके बारे में इस विधेयक में कहीं भी चर्चा नहीं हुई थी। दूसरा है कृषि उपज विपणन समिति, इसके बारे में ढंग से कुछ बताया नहीं। फिर तीसरा है विवाद निस्तारण प्रणाली। निस्तारण का मतलब होता है सुलझाना, जैसे कि अगर मान लीजिए किसी कृषक का या किसी बात पर लेकर विवाद हो जाए, उसके बारे में भी ढंग से कोई जानकारी इस विधेयक में नहीं दी थी। तो इन सब मामलों को लेकर हम कृषक और सरकार के बीच मतभेद हो गए। आपने देखा ही होगा कि इसके अलावा भी देश भर में किसानों के द्वारा विरोध प्रदर्शन हुए, धरना हुए, भारत बंद भी चला, चक्का जाम किया गया और पिछले एक साल से यही सब चल रहा है, कृषक परेशान। आगे हम पूरे इस घटनाक्रम को देखें तो इसकी शुरुआत जून 2020 से हुई, जब अध्यादेश के जरिए कृषि कानून को पेश किया गया। फिर सितंबर 2020 में लोकसभा और राज्यसभा दोनों में इसे पारित कर दिया गया और राष्ट्रपति के द्वारा हस्ताक्षर भी कर दिया गया और ये अधिनियमित हो गया। लेकिन इसके बाद किसानों का विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ। फिर दो अक्टूबर 2020 में सुप्रीम कोर्ट में भी ये मामला चला और सुप्रीम कोर्ट ने इसके बारे में जवाब मांगा। इसके बाद नवंबर दिसंबर 2020 के दौरान इस विषय पर कई बार चर्चाएं हुई, किसानों के साथ, केंद्रीय कृषि मंत्री के साथ, प्रधानमंत्री जी के साथ, किसान संगठनों की कई बातें चली। इन चर्चाओं में जो भी सफल निष्कर्ष निकलना चाहिए था वो नहीं निकल पा रहा था। फिर इसके बाद जनवरी 2021 में बात के लिए चार सदस्यीय समिति का भी गठन किया गया। फिर मई 2021 में किसानों ने काला दिवस भी मनाया था, आपको पता ही होगा। फिर आज के दिन इस कानून को वापस लेने का निर्णय ले लिया गया, जो guru parv का दिन है। अब हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि किसी कानून को रद्द करने की संवैधानिक प्रक्रिया कैसी होती है। अनुच्छेद 245 में इसके संबंध में जिक्र किया गया है। तो यहाँ पर ये आप एक पॉइंट याद कर सकते हैं कि किसी भी कानून या बिल को वापस लेने की प्रक्रिया अनुच्छेद 245 में दिया गया है इसके बारे में। इसमें संसद को कानून बनाने की किसी भी विषय में शक्ति दी गई है और अब कानून को रद्द करना है यानी हटाना है तो इसी अनुच्छेद में कानून को वापस लेने से जुड़ी बातें और शक्तियाँ दी गई हैं। आगे मैं बता दूं कि किसी भी कानून को निरस्त करने के दो तरीके हो सकते हैं। पहला ये कि एक विधेयक लाया जाए और दूसरे में अध्यादेश लाया जाए जिसके माध्यम से जो कानून है उसे हटाया जाएगा। लेकिन छः महीने के भीतर इस अध्यादेश को समाप्त करके और फिर से विधेयक लाया जाएगा ताकि उस कानून को हटाया जा सके।
अब मैं आपको पहले नियम का विस्तार से बता दूं कि पहले नियम में जब एक बहुत ही स्पष्ट नया विधेयक लाया जाए जिससे पहले का जो कानून है उसे हटाया जाएगा, जिस कानून को हटाने की बात चल रही है। और दूसरे में यदि संसद सत्र नहीं चल रहा होता, जब संसद सत्र नहीं चल रहा होता तब की बात कर रहा हूँ कि अगर नहीं चल रहा होता तो अध्यादेश लाया जाता और फिर उस कानून को हटाने की प्रक्रिया अपनाई जाती। हालांकि यहाँ पे अभी शीतकालीन सत्र चलने वाला है तो ये वाली पॉइंट आएगी नहीं। तो ये दो प्रक्रियाएं अपनाई जा सकती हैं। वर्तमान में ये जो कृषि बिल है इन्हें हटाने के लिए विधेयक लाया जाएगा, क्योंकि शीतकालीन सत्र शुरू होने वाला है, उसमें विधेयक लाया जाएगा और तीनों कानूनों को वापस करने की प्रक्रिया भी चलाई जाएगी। तो इसे निरसन और संशोधन अधिनियम 1950, ये याद रख लेना कि निरसन और संशोधन अधिनियम 1950, इसके माध्यम से ही हम किसी भी कानून को वापस कर सकते हैं। इसमें कुछ बातें दी गई हैं जो मैं क्लियर कर दूं। एक तो संसद को शक्ति मिली हुई है कि अनुच्छेद 245 के माध्यम से कानून बनाने और वापस करने की शक्ति है, लेकिन कानून को वापस लेने के लिए जो एक अधिनियम बनाया गया है वो अधिनियम 1950 में बना था, उसका नाम निरसन और संशोधन अधिनियम 1950 रखा गया था। उस दौरान लगभग बहत्तर कानूनों को एक साथ वापस लिया गया था। इसका मतलब ये है कि पहले भी कई कानूनों को वापस लिया जा चुका है। ये कोई पहली बार नहीं हो रहा है कि किसी कानून को वापस लिया जा रहा है। और एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिस तरह किसी विधेयक को अधिनियमित करना होता है, मतलब कि पहले लोकसभा, राज्यसभा और फिर पारित होने के बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर लिए जाते हैं, फिर वो विधेयक बन जाता है। बिल्कुल उसी तरीके से निरसन यानी अधिनियम को समाप्त करने के लिए भी यही तरीका अपनाया जाता है कि पहले दोनों सदनों से पारित करना होगा, फिर इसके बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होंगे, फिर ये विधेयक अधिनियम जो भी है ये निरस्त हो जाएगा। तो मैंने आपको यहाँ पे इस बिल के बारे में और इस बिल से जुड़ी सारी चीज़ें और ये तीनों बिल क्या थे, कृषि कानून कैसे था और विधेयक कैसे पारित हुआ और इसका निरसन कैसे होगा और इसे समाप्त कैसे किया जाएगा, इसके बारे में सब कुछ बताया। अब ये याद रख लेना कि कृषि बिल रिपील हो रहा है और ये इम्पोर्टेंट है, इसके बारे में बहुत चीज़ आ सकती है। तो आ, मैंने इसमें आपको सारी जानकारी दे दी। So thanks for watching this video, please like, subscribe and comment.